और अब बात KEI Industries की। पिछले पांच दशक से कामकाज के साथ 50 से अधिक देशों तक कंपनी की पहुंच है। वायर और केबल बनाने वाली दिग्गज company KEI Industries extra high voltage, medium voltage, low voltage और पावर केबल बनाती है। कंपनी रिटेल और इंस्टीट्यूशनल मार्केट में ईपीसी सर्विस भी देती है। देश में मार्केट लीडर, दुनिया भर में प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर का पसंदीदा सप्लायर KEI Industries है। तीस हजार से ज्यादा चैनल पार्टनर और 50 से ज्यादा देशों को एक्सपोर्ट करती है ये कंपनी। अब कैसा है मौजूदा डिमांड ट्रेंड, नए लॉन्चेस पे क्या अपडेट है, केपेक्स प्लान क्या है, ग्रोथ आउटलुक, सब पे हम विस्तार से बात करेंगे। चलिए जोड़ते हैं कंपनी के CMD अनिल गुप्ता सर को। अ, अनिल सर, गुड आफ्टरनून, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पे। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि फाइनेंशियल ईयर जो है वो आज से शुरू हुआ है, तो सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छा सर बताइए, केबल एंड वायर सेगमेंट पिछला वित्त वर्ष डिमांड के लिहाज से कैसा रहा है और ये नए वित्त वर्ष को लेकर क्या उम्मीदें हैं?
या गुड आफ्टरनून नेहा, नेहा जी, आ, मुझे Zee Business पे बुलाने के लिए शुक्रिया। आ, जैसा मैंने अपने पिछले भी इंटरव्यूज में कहा है कि लास्ट ईयर भी डिमांड सिनेरियो स्ट्रांग था, देश में भी और विदेशों से भी स्ट्रांग था, और आने वाले साल में भी इसकी जो डिमांड ट्रैक्शन है वो स्ट्रांग है और आगे मैं समझता हूँ अगले कुछ सालों तक आ, ये रहेगी। देखिए, ये जो केबल बिजनेस है ये कैपेक्स से रिलेट करता है। जितना देश में कैपेक्स इन्वेस्टमेंट होगा, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर में हो या इंडस्ट्रीज में हो या रियल एस्टेट में हो, उतना ही इसका डिमांड बढ़ेगा। और देश के अलावा दूसरे देशों का भी भारत की तरफ काफी रुझान आ रहा है और बहुत इंटरेस्ट है उनका भारतीय कंपनियों से बिजनेस करने में और प्रोडक्ट खरीदने में।
सर आपने बात की यहाँ पर जबरदस्त डिमांड निकल कर आ रही है, अगर आप हमारे दर्शकों को एक आइडिया दे सके कि क्या रियल एस्टेट और इंफ्रा सेक्टर इन दोनों से बराबर बराबर डिमांड आ रही है, आपकी क्या ऑब्जर्वेशन रही है?
बिल्कुल, आ, आपको मालूम है पिछले कुछ सालों से इंफ्रा, इंफ्रा में जो कैपेक्स इन्वेस्टमेंट है सेंट्रल गवर्नमेंट ने और स्टेट गवर्नमेंट ने काफी बढ़ाई है, और रियल एस्टेट में भी प्रैक्टिकली लास्ट ईयर से या दो साल से बूम चल रहा है और आ, हर तरफ जो है रियल एस्टेट के प्राइसेस बढ़े हैं। इस साल भी यही स्थिति लगती है और मैं समझता हूं कि ये, क्योंकि पिछले कुछ सालों तक काफी सालों से रियल एस्टेट सेक्टर डल रहा था, ये पिछले दो साल से रिवाइव हुआ है और मैं समझता हूं कि ये अब इसकी ये you know एक पॉजिटिव साइकिल कुछ सालों तक चली चलेगी।
ने कहा अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से भी कुछ बेहतरीन डिमांड आ रही है। सर किस स्पेस से ज्यादा डिमांड आ रही है, कौन सी ज्योग्राफीज हैं जहां से कुछ बेहतर बिजनेस की संभावनाएं आपको दिख रही हैं?
देखिए, भारत आ, मैं उत, उतना एक्सपोर्ट मार्केट्स में उतना एलोबरेट नहीं कर पाऊंगा, बट जो सेक्टर्स हैं, सेक्टर्स तो सोलर है, विंड, विंड पावर सेक्टर है, ऑयल एंड गैस सेक्टर है। ये तीन चार सेक्टर्स हैं जो आ, आ, जिसकी वर्ल्ड वाइड डिमांड काफी स्ट्रांग है। दूसरा, भारत में कैपेक्स प्लान जो है रेलवेज में, मेट्रोज में, highways, expressways and power transmission, distribution and power generation, then जो रियल इंडस्ट्रीज आ रही हैं, नई नई इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट आ रही हैं, जैसे पीएलआई की वजह से या अदरवाइज भी जो कुछ सालों से रुकी हुई थी, तो इन सभी सेक्टर्स में अगर मैं देखूं कि एक साथ डिमांड आनी शुरू हो गई है और यही कारण है कि डिमांड सिनेरियो रॉबस्ट है।
बस्ट है। सर, बता पाएंगे आपकी करंट ऑर्डर बुक स्टेटस कैसी है in terms of EPC, HP, domestic cable और एक्सपोर्ट केबल?
देखिए, ओवरऑल मैं रफली 3600 करोड़ के करीब ऑर्डर बुक है।
हम्म,
बाकी मैं बहुत ज़्यादा आगे फॉरवर्ड गाइडेंस में अभी नहीं कर पाऊंगा बिकॉज ये अभी हम साइलेंट पीरियड में चल रहे हैं।
बिल्कुल।
डिमांड सिनेरियो मैंने आपको बताया कि काफ़ी अच्छी डिमांड है और मैं समझता हूं कि जो हमारा अर्लियर गाइडेड ग्रोथ ट्रेजेक्टरी है वो मेंटेन रहे।
हम्म, ओके। अच्छा सर, ईपीसी सेगमेंट पर ही अगर खास खास तौर पर बात करें, आ, क्या आ, आपका व्यू इसमें निकल कर आ रहा है? ये सेगमेंट कैसा प्रदर्शन दिखा रहा है और क्या वित्त वर्ष 2025 इस पर खास फोकस है?
देखिए, ईपीसी सेगमेंट तो बढ़ रहा है। ईपीसी में अल्टीमेटली जितने भी कैपेक्स इन्वेस्टमेंट्स आ रहे हैं, आजकल ट्रेंड ये है कि हर कस्टमर ईपीसी ईपीसी कंसेप्ट के ऊपर इंक्वायरीज जनरेट करता है और टर्नकी प्रोजेक्ट्स ही अवार्ड करता है। हमारा फोकस ईपीसी पर कम है बिकॉज हम एक प्रीमियर प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो हमने ईपीसी पर पिछले कुछ सालों से अपना फोकस कम किया है, इसीलिए हम थोड़ा नीचे गए हैं।
okay.
बट जो ये लेवल है हमारा 400 से 500 करोड़ रुपए का ईपीसी में, इसको हम मेंटेन रखें।
ओके, कोई ऐसे पॉकेट्स हैं सर या कोई ऐसा सेगमेंट है जिस पर अब फोकस नए वित्त वर्ष में बढ़ता दिखेगा हमें?
ऐसा कुछ नहीं है, सेक्टर्स तो सेम है, oil and gas, solar, wind, power generation, plant transmission, the sector remains same और हमारा फोकस हर सेक्टर पर है।
okay.
हम हमारे लिए
नहीं नहीं सर, मैं सेगमेंट मैं मैं सेगमेंट वाइज पूछ रही थी। जैसे आपने कहा ना कि ईपीसी सेगमेंट है, अब उसमें थोड़ा सा आपका फोकस हाल फिलहाल में कम हुआ है। मैं सेगमेंट वाइज पूछ रही थी कि कोई ऐसा पर्टिकुलर सेगमेंट है जिस पर आप खास फोकस कर रहे हैं या खास डिमांड दिख रही है वहां पे?
मेरे लिहाज से तो सभी सेक्टर्स में अच्छी डिमांड है और फोकस सब जगह उतना ही बना रहेगा।
Okay okay ऑलराइट। अच्छा सर, किसी प्रकार के प्राइस हाइक्स हम होते हुए देखेंगे नए वित्त वर्ष में?
Price hikes are related to raw material prices.
Okay.
अगर कॉपर, एल्यूमिनियम और स्टील के प्राइस बढ़ते हैं तो लाजमी बात है कि वो कस्टमर्स को पास ऑन होगा।
हाँ हाँ। ओके।
ये तो this is a consistent policy of the companies.
Okay sir, पिछले वित्त वर्ष में आपने कुछ हाइक्स लिए हैं? क्योंकि हमने हाल फिलहाल में मेटल की कीमतों को अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भी मजबूत होते हुए देखा है, तो कोई हाइक्स पिछले वित्त वर्ष में ली गई हैं सर?
हाँ बिल्कुल, टाइम टू टाइम जिस रेशो में मेटल प्राइसेस बढ़े हैं या दूसरे मटेरियल के प्राइसेस बढ़े हैं, उस रेशो में प्राइस हाइक्स भी लिए हैं और अगर जब घटते हैं तो उनको कम भी किया है।
अच्छा अच्छा सर, ये बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार से आय के फ्रंट पर देखें तो कितना योगदान है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का, और गोइंग फॉरवर्ड यहाँ से आप डिमांड सिनेरियो कैसा देख रहे हैं in comparison with domestic market?
देखिए, डिमांड सिनेरियो ओवरसीज मार्केट्स में बहुत स्ट्रांग है और वो इन इन लाइन है with domestic market also.
Okay.
Export markets को डेवलप करने में वक्त लगता है, वहाँ पर उन कंट्री स्पेसिफिक अप्रूवल्स कराने पड़ते हैं, टेक्निकल अप्रूवल्स या जो भी उन कंट्रीज में रिक्वायरमेंट्स हैं टू सेल द प्रोडक्ट और ऑफ लाइक केबल। तो वो कंपनियाँ अगर उन चीज़ों पर ध्यान देती हैं और उन अप्रूवल्स के ऊपर फोकस करती हैं तो लाजमी है कि इंक्वायरीज जनरेशन होगा और उसके बाद तो प्राइस बिठाने वाली बात है।
ओके सर, आपका बी टू बी और एक्सपोर्ट कंट्रीब्यूशन पिछले वित्त वर्ष में कैसा रहा है सर, अगर आप एक आइडिया दर्शकों को दे पाए, और एक्सपोर्ट डिमांड अब एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए कैसी आपको दिखाई दे रही है? कोई एडिशनल कैपेसिटी रिक्वायरमेंट है एक्सपोर्ट डिमांड को लेकर?
बहुत अच्छी डिमांड रही है बी टू बी में, एक्सपोर्ट में या दूसरी जितने भी हमारे वर्टिकल्स हैं, और export demand is very substantial. जहाँ तक कैपेसिटी एक्सपेंशन का सवाल है, जो हमारी कैपेसिटी कैपेक्स प्लान्स हैं वो ऑलरेडी मैंने आपको गाइड किया था कि इस साल 600 से 700 करोड़ रुपए का या उससे भी ज़्यादा कैपेक्स प्लान है। पिछले साल भी हमने 500 करोड़ के करीब कैपेक्स किया है और ये कैपेक्स का जो स्पीड है अगले तीन से चार साल तक चलता रहेगा।
हम्म। ओके सर, साथ ही अगर आप हमें बता सके ईवीएच केबल सर, किस प्रकार के नंबर्स आप वहाँ से आते हुए देख रहे हैं and what utilization in EVH are you currently operating at, अगर आप ये बता पाएँ?
EVH means EHV cables.
Sorry, EHV cable sir, my bad.
Okay. Extra high voltage cable ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है पिछले फाइनेंशियल ईयर में और इस फाइनेंशियल ईयर में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की उम्मीद है। जहाँ हमारी डिमांड कैपेसिटी उसमें एक कॉन्स्ट्रेंट है, जो इसलिए हम बहुत ज़्यादा इसमें इस साल ग्रो नहीं कर पाएँगे, बट जैसे हमारी नई कैपेसिटी आती है सानंद में, तो तब से हम उसमें ग्रो करना शुरू करेंगे।
हम्म ओके अच्छा सर, एडवर्टाइजमेंट स्पेंड्स आपके कैसे रहे हैं सर, अगर हम क्वार्टर फोर की बात करें पिछले वित्त वर्ष की, और किस तरह के स्पेंड्स अब आगे हमें नए वित्त वर्ष में दिखेंगे?
ओवरऑल जो एड स्पेंड्स हैं वो पिछले सालों से काफ़ी हमने इंक्रीज किए हैं in ATL activities as well as BTL activities. आपने देखा होगा हमने रॉयल चैलेंजर बैंगलोर से एक स्पॉन्सरशिप भी लिया है, जिसमें हम बैक उनकी जो टी शर्ट है उसमें KEI wires and cables दिखाई देता है।
हम्म
और simultaneously you know billboards, shop brandings and even TV advertisement, इन सभी मद पे हम फोकस कर रहे हैं। और एड स्पेंड तो बढ़ेगा ही, बिकॉज़ जब रिटेल को बढ़ाना है तो एड स्पेंड को बढ़ाना जरूरी है।
बिल्कुल valid point sir. Gupta sir, thank you so much आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और विस्तार से कंपनी के आगे के प्लान्स और कैपेसिटीज के बारे में दर्शकों को बताने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।